सो डी से डॉलर, डी से दम, डी से दुनिया और डी से डर, इन सब के बीच में जो कुछ भी हो रहा है उससे ई से लिखा जाने वाला यूरोप यही सोच रहा है ई क्या हो रहा है। मैं हूं अनिमेश और इस वक्त यूरोप की इकोनॉमी काफ़ी परेशानी में है। डॉलर लगातार मजबूत हो रहा है, आने वाले समय में और मजबूत होगा, दुनिया के सारे एक्सपर्ट कह रहे हैं। और ऐसे में यूरो डॉलर के मुकाबले एक डॉलर से भी कम की कीमत पे आ गया है, लेकिन कीमतें यूरोप में कम होने का नाम ही नहीं ले रही हैं। जर्मनी में, फ्रांस में तेज़ महंगाई है और ये महंगाई और बढ़ने वाली है, क्योंकि गेम ऑफ थ्रोन्स की तरह अगर कहें विंटर इज कमिंग. विंटर में यूरोप में गर्मियों की ज़रूरत पड़ती है, घर को गर्म रखने के लिए गैस की ज़रूरत पड़ती है और ये गैस यूरोप में महंगाई और बढ़ा रही है। जब से ये यूक्रेन रशिया की लड़ाई हुई है, यूरोप अपनी जो एनर्जी की आपूर्ति है उसके लिए कतर और अमेरिका का रास्ता पकड़ रहा है और ये रास्ता लंबा भी है, महंगा भी है। इस वजह से महंगाई बढ़ रही है। एक तरीका हो सकता है कि अपने यहाँ महंगाई को कंट्रोल करने के लिए यूरोपियन सेंट्रल बैंक ब्याज की दरें बढ़ा दे, लेकिन क्या है, Europe is not one economy, it's combination of economy. तो हर देश की अर्थव्यवस्था अलग-अलग रफ्तार में है, उतनी आसानी है नहीं यूरोपियन सेंट्रल बैंक के पास अपनी ब्याज दरें बढ़ाने की, लेकिन ब्याज दरें बढ़ाने के अलावा कोई चारा भी नहीं है। तो आने वाले समय में बढ़ती हुई महंगाई को देखते हुए और अभी मजबूत होते हुए डॉलर को देखते हुए, एनर्जी की क्राइसिस को देखते हुए जो मंदी की आशंका है, मंदी के घर में पहला गृह प्रवेश अगर कोई कर सकता है तो वो यूरोप हो सकता है। मंदी से बचने के लिए, महंगाई को कंट्रोल करने के लिए और इकोनॉमी को रफ्तार देने के लिए यूरोप क्या कुछ कर सकता है, दुनिया की निगाहें यूरोप पर है।